जिस थीम पे हमें भरोसा था हाँ। उसी थीम पे इनको भी भरोसा है, वहां नहीं बेचेंगे ये।
अच्छा।
अनलॉक और कंजम्पशन, ये वो थीम है जहां पे एफआईएस को भरोसा है।
अच्छा,
और बेसिकली अक्टूबर और नवंबर के आधे महीने में इन्होंने ये पूरा स्पेस है जहां पे खरीदारी की है।
हम्म।
वैसे तो अगर आप देखेंगे तो पिछले दो महीनों में करीब पचास पचपन हजार करोड़ के आसपास की बिकवाली एफआईएस कर चुके हैं, लेकिन अक्टूबर और नवंबर में अनलॉक और साथ ही साथ कंजम्पशन से जुड़े जो स्पेस है उसमें एफआईएस ने करीब 8,800 करोड़ के आसपास की खरीदारी जो है वो की है। सिर्फ यही नहीं, अनलॉक से जुड़े जो stocks है उसमें इन, इनका जो कुल एयूएम है उसमें करीब 10% के आसपास की बढ़ोतरी हुई है। पिछले तीन महीने में अगर आप देखेंगे तो रिटेल सेक्टर के एयूएम में करीब 33% के आसपास की बढ़ोतरी हुई है। इनफैक्ट रिटेल सेक्टर पे जो इनका वेटेज था मल्टी इयर्स हाई पे पहुंच चुका है। इस तरह का कन्विक्शन इनका रिटेल सेक्टर पे है। तो कितना निवेश इन्होंने किया है रिटेल सेक्टर में पिछले डेढ़ महीनों में करीब 66 करोड़ डॉलर यानी करीब साढ़े चार हजार करोड़ के आसपास का निवेश इन्होंने किया है। ऑटो और ऑटो एंसिलरी ये एक स्पेस है जो कि पसंद आ रही है एफआईएस को, जहां करीब 37 करोड़ डॉलर के आसपास यानी कि दो ढाई करोड़ हजार करोड़ के आसपास का निवेश जो है यहाँ किया गया है। टेक्सटाइल और अपैरल में 8 करोड़ डॉलर के आसपास, एयरलाइन में इन्होंने करीब 4 करोड़ डॉलर के आसपास की खरीदारी की है और होटल और टूरिज्म यहाँ पे करीब 3 करोड़ डॉलर के आसपास की खरीदारी की गई है। तो ये वो टॉप पांच सेक्टर्स है जिसमें एफआईएस ने खरीदारी की है। वैसे तो पचपन हजार करोड़ के आसपास की बिकवाली है, लेकिन 8,800 करोड़ के आसपास की खरीदारी जो है कंजम्पशन और अनलॉक रिलेटेड stocks में इन्होंने पिछले डेढ़ महीने में की है।